अपशब्द एक ऐसी चिंगारी है जो कानों में नहीं, सीधा मन में आग लगाती है। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 18 February के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 18 February 2021 को गुरुवार है। आज के विशेष उपाय में सिंदूर के प्रयोग से क्या-क्या लाभ है इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। हालांकि मैंने कुछ दिन पहले सिंदूर के कुछ उपाय बतलाए थे, लेकिन ये उससे अलग है, ये समस्याओं के ऊपर आधारित है, देखिएगा जरूर। संवत 2077 का माघ शुक्ल पक्ष चल रहा है। आज षष्ठी तिथि है, सुबह आठ बजकर के सत्रह मिनट तक, उसके बाद में सप्तमी आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र भरणी नक्षत्र है और आज चंद्रमा मेष राशि में ही रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। आज दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से लगा करके तीन बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय को शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। लेकिन अब मैं जो मुहूर्त बता रहा हूं, शुभ चौघड़िया मुहूर्त, उसमें सारे शुभ कार्य किए जाते हैं और यह समय काल है सात बजकर के पंद्रह मिनट से लगा करके आठ बजकर के पैंतालीस मिनट तक, फिर वापस दोपहर में तीन बजे से लगा करके चार बज के पंद्रह मिनट तक। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। आज के दिन पूर्व दिशा में यात्रा करना शुभ है। वहीं आज आग्नेय दिशा, साउथ ईस्ट दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा। ऐसी स्थिति में इस दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तब फिर दही खा करके यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। ये दिशा शूल दोष का परिहार हुआ। अब बात करते हैं आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, केंद्रुम भंग योग, वसुमती योग, वेशी योग, सफल अमल कीर्ति योग, महाभाग्य योग, अखंड साम्राज्य योग, विमल योग और सरल योग का साथ मिलेगा। आप भी अपनी कुंडली को चेक कर सकते हैं कि उसमें कितने शुभ योग है, कितने महायोग है। और यदि आपके पास में अपनी राजयोग की कुंडली नहीं है, ऐसी स्थिति में आप अपनी राजयोग की कुंडली बनवा सकते हैं, क्योंकि उसमें आपको सभी विशेष योगों का, राजयोगों का, महायोगों का विश्लेषण भी मिलेगा। कौन से योग का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा और आपकी कुंडली में कितने शुभ योग, कितने अशुभ योग है, कितने मिश्रित योग है, ये सब कुछ भी आपको पता चलेगा। और इसी के साथ में आपको तीन कुंडलियां और मिलेगी, वैदिक ज्योतिष की कुंडली, अंक ज्योतिष की कुंडली, लाल किताब की कुंडली, और इन सभी का विश्लेषण और इन सभी के उपाय। और यदि आप चाहते हैं आपकी राजयोग की कुंडली बने, ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर सिर्फ संपर्क करना है और आप घर बैठे अपनी राजयोग की कुंडली प्राप्त कर सकते हैं, उसका फायदा उठा सकते हैं। अब बात करते हैं लाख रुपए की, जो हमारे बुजुर्ग हमें बोल करके गए, बता के गए, कहीं लिख करके गए।
बड़े बुजुर्गों के अनुसार गुरुवार के दिन हजामत अर्थात शेव और उधार लेन देन से बचना चाहिए। मान्यता है कि इस दिन शेव करने से आर्थिक स्थिति कमजोर होती है, लेकिन जो रोजाना शेव करते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन शेव करते हैं, उनके लिए तो ये नियम नहीं लागू हो सकता। लेकिन जो उधार लेन देन है उससे तो बच ही सकते हैं, तो उधार लेन देन से भी गुरुवार को बचना चाहिए। मान्यता ऐसी है कि अगर गुरुवार के दिन उधार लिया या दिया जाए तो उसको वापस करने या वापस मिलने की संभावनाएं बहुत कम हो जाती है। तो जो मान्यता है, जो हमारे बुजुर्गों की बातें हैं, उनको अपना करके जीवन में सुख हासिल किया जा सकता है, इसमें कोई शंका नहीं है। आइए अब आरंभ करें aaj ka rashifal 18 February 2021 के लिए। आरंभ करेंगे मेष राशि से, और आज भी मेष राशि के अंदर फर्स्ट भाव में, राशि भाव में चंद्रमा विद्यमान है और ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% इस चंद्रमा को पॉजिटिव बना रहा है। और ऐसी स्थिति में फाइनेंशियल गेन, इन्वेस्टमेंट में लाभ, सुख सुविधाओं की वृद्धि, एंटरटेनमेंट के साधनों की प्राप्ति और आज का दिन दाम्पत्य सुख की बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। आज अच्छे खाने पीने से, फ्रेंड के साथ में अच्छा टाइम पीरियड स्पेंड करने से आनंद में रहेंगे। जो लोग संपत्ति से संबंधित कोई काम काज चाहते हैं उनको संपत्ति का सुख मिलेगा। और यूं भी आज का दिन आपको कोई ना कोई गिफ्ट मिलने वाला है, ऑर्नामेंट्स मिल सकते हैं, सम्मान और अच्छा वाहन मिल सकता है और सांसारिक सुख सुविधाएं भरपूर मिलने वाली है। ऐसी स्थिति में स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, अर्थात उनका कंसंट्रेशन डेवलपमेंट होगा या वो अच्छी स्थिति में रहेंगे। हाउसवाइफ के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, यश प्राप्ति होगी, अर्थात आपके घर कार्यों में जो भी आप योगदान दे रही है उसको अप्रिशिएट किया जाएगा, सराहा जाएगा। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है, ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 33 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% आपका बचाव करने वाला और 33% आपको नेगेटिविटी को फेस करने वाला बनाएगा। ऐसी स्थिति में आप आज कोई न कोई चिंता में रहेंगे, मानसिक उलझन में रहेंगे। बहुत से लोगों को आलस्य या सुस्ती आज बहुत परेशान करेगी और यदि आज लापरवाही रखी तो फाइनेंशियल लॉस या मान सम्मान की हानि देखने का मौका मिल सकता है और ऐसे में आप अपने ही कारणों से, अपने ही कारनामों से नुकसान उठा सकते हैं। स्पेशली महिलाओं से व्यवहार करें, महिलाओं से बात करें, बहुत सावधान रहें, लापरवाही नहीं बरतें और ना ही कोई अपशब्दों का इस्तेमाल करें, नहीं तो स्थितियां आप पर भारी पड़ सकती है।
हेल्थ आज आपको कुछ वीक लगेगी, कमजोर लगेगी और जो आपके घर में खाना बनेगा या मान लो आप कहीं पार्टी में भी गए तो भी खाना आपको पसंद नहीं आएगा। नींद आज आपको कम आएगी और जो यात्रा पर हैं उनको भी, या आज यात्रा करना चाहते हैं उनको भी कोई न कोई असुविधा का या फिर आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा और मंगल दोनों विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। एक प्रकार से लक्ष्मी योग यहाँ पर बना हुआ है और साथ ही साथ सूर्य राशि से नाइन्थ हाउस में है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर बलवान नहीं बोल सकते, लेकिन पहले के कंपैरिजन में तो स्थितियाँ यहाँ पर कुछ कूल बनी है या कुछ अच्छी बनी है। शनि का ढैया आपको चल रहा है और राहु ट्वेल्थ हाउस में, तो ऐसी स्थिति में जो लोग भी एमएनसी में काम करते हैं, अब्रॉड से संबंधित काम कर रहे हैं या अब्रॉड में रह रहे हैं, उनके लिए ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाएगा। आज के दिन आपको कोई न कोई जानकारी मिल सकती है या बहुत अच्छी प्लानिंग की जानकारी आपको मिलने से आप बहुत ज़्यादा गेन कर सकते हैं, एप्रिसिएशन प्राप्त कर सकते हैं या फिर सही समय पर सही जगह होने से आप बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन प्राप्त कर सकते हैं। अपने खुद के पैसे पाने के लिए, वसूली के लिए, मनी कलेक्शन के लिए आज का चंद्रमा बहुत ज़्यादा बेटर है। आज घर में मेहमान भी आ सकते हैं, चाहे वो फ्रेंड सर्कल में से हो या रिश्तेदार से संबंधित हो, कुछ विशेष कार्यों के कारण आना हो सकता है और ऐसे में कोई विशेष खुशी भी मिलने के योग है। स्वास्थ्य में सुधार रहेगा, शत्रु आज शांत रहेंगे या शत्रु आपके कारणों से डरे हुए रहेंगे, उन पर आपका बहुत अच्छा होल्ड कंट्रोल रहेगा। और जो आज यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा सुखद हैं। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में अर्थात जो आपका प्रोफेशन भाव है, कर्म भाव है, उसमें चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ है और यों भी मंगल यहाँ पर विराजमान है। राशि से टेंथ हाउस में मंगल बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर मंगल को दिग्बली बोला जाता है। एक प्रकार से कुल दीपक योग की जो स्थिति होती है वो होती है यहाँ पर स्थित होने से, और यहाँ पर योगों में पंच महापुरुष में से एक रुचक योग का निर्माण भी होता है। और ऐसी स्थिति में आपकी राशि का अधिपति चंद्रमा है जो कर्म से संबंधित रखता है, ऐसी स्थिति में आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होना निश्चित है। आपके कामकाज में आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, डीपली इंटरेस्टेड आप रहेंगे, या फिर ये बोल सकते हैं कि नए नए ढंग से, नई टेक्निक से आप काम करने की ट्राई करेंगे और उसमें आप खुद बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाएंगे या फिर आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और यों भी जब कोई आप सीख जाते हैं या सीख लेते हैं तब कॉन्फिडेंस अपने आप में बढ़ ही जाता है, क्योंकि एक्सपर्ट हमेशा एप्रिसिएशन पाता है। नई योजनाएं, उत्साह, और जो लोग राजनीति के क्षेत्र में हैं, जो लोग जनता के बीच में जाना चाहते हैं अपने कामकाज के लिए, चाहे इंश्योरेंस सेक्टर में है, मार्केटिंग वाले हैं, मेडिकल टीम का हिस्सा हैं, आपको जन व्यवहार में सफलता मिलने के योग हैं।
जो अपनी संपत्ति बेचना चाहते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत अच्छी है। नौकरी में भले के लिए भी आपको अच्छे सुझाव मिल सकते हैं और जो लोग पूजा पाठ वाले लोग हैं, आस्तिक लोग हैं, उनको इष्ट सिद्धि के अवसर मिलेंगे, अच्छी अनुभूतियां मिलेगी। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने के लिए विख्यात है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% वीक बना देते हैं। ऐसी स्थिति में थोड़ा एफर्ट ज़्यादा करेंगे, प्रयास ज़्यादा करेंगे तो आप 100% गेन कर सकते हैं। वैसे आज मन में अशांति रहेगी, संतान के साथ में स्पेशली आपके पुत्रों से आपके मतभेद हो सकते हैं या बहसबाजी हो सकती है, लेकिन उस बहसबाजी का रिजल्ट अच्छा निकलेगा। उनके अनुभव, उनके मनोभाव, उनके दिल में क्या है ये आपको पता चल जाएगा और उसके आधार पर आप आगे बढ़ सकते हैं या उसके आधार पर आप कोई फैसला ले सकते हैं। राशि से नाइन चंद्रमा में जहां तक संभव हो आपको बहुत बड़ी डील करने से बचना चाहिए, क्योंकि कल से अर्थात कल सुबह नौ बजकर के चालीस मिनट से जब वृषभ राशि में चंद्रमा आ जाएगा, वहाँ से कंटिन्यू आपके लिए बहुत अच्छे दिन है। चार दिन तो आपको बहुत शानदार मिलने ही वाले हैं, क्योंकि तेईस तारीख को रात में वापस चंद्रमा बदलेगा, तो वहाँ तक आप बहुत अच्छे ढंग से काम कर सकते हैं। उन्नीस तारीख से लगा करके तेईस तारीख तक कंटिन्यू आपके लिए गेन का या आपके एक्सपेक्टेशन को पूरा होने का समय काल है। ऐसी स्थिति में बहुत बड़ी डील को, बहुत बड़ी मीटिंग को या कोई न कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ है उसको टालना आपके फ़ायदे में रहेगा। और या फिर बहुत सोच समझ करके आज का दिन निकालें, लापरवाही में सिर्फ नुकसान हो सकता है और या फिर आपको कोई न कोई नोटिस आ सकता है, कोई गलती से आपके खिलाफ प्रॉब्लम हो सकती है, लीगल प्रॉब्लम भी खड़ी हो सकती है। स्पेशली जो बिजनेस वाले लोग हैं वो बिलिंग में ध्यान रखें, कोई भी हेरफेर करने का प्रयास आपके खिलाफ जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। जो लोग धार्मिक हैं, आस्तिक हैं, उनके लिए आज का दिन दान धर्म पे ज़्यादा एक्सपेंसेस होंगे या ज़्यादा टाइम खर्च होगा और साथ ही साथ पेट से संबंधित प्रॉब्लम भी देखने का अवसर मिल सकता है। ऐसी स्थिति में खाने पीने पर ध्यान रखें। आज का लकी कलर है ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% आपके फेवर में कर देते हैं, अर्थात आपके बचाव के लिए 33% फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। राशि से आठवें भाव में मंगल भी विराजमान है, ये आपको उग्र बना सकता है, झगड़ालू बना सकता है या फिर ये बोल सकते हैं इरिटेट करने वाला बना सकता है। तो ऐसे में आप अपना आपा खो सकते हैं, कंट्रोल रखिएगा।
राशि से आठवां चंद्रमा आउटसाइड रिसोर्सेज से फायदा दिलवाता है। एंटीक में, हैंडीक्राफ्ट में, पुरातत्व से संबंधित जो भी काम करने वाले लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा चंद्रमा माना जाता है। लेकिन आमतौर पर यह चंद्रमा परेशानी और या फिर कलह क्लेश का सामना करवाता है, चोट या दुर्घटना से सामना करा सकता है और या फिर खराब स्वास्थ्य से सामना करा सकता है। ऐसी स्थिति में आप दुखी हो सकते हैं, फिजिकली भी और मेंटली भी। सारे दिन जब आप ऑफिस में रहेंगे तो वहाँ पर अपसेट रहेंगे या आप बहुत ज़्यादा ऑब्स्टेकल्स फेस करने से दुखी हो जाएंगे और घर पर आने से जीवन साथी के साथ में, पेरेंट्स के साथ में या कोई ससुराल वाले यदि आए हुए हैं, आसपास ही रहते हैं, तो उनसे झड़प हो सकती है, उनसे बहसबाजी हो सकती है। सब मिला करके आज का दिन आपको बहुत सावधानी के साथ में पार करना चाहिए। हालांकि 67% आपके बचाव के साधन मौजूद है, लेकिन उनको खुली आंखों से आपको देखना पड़ेगा तो आप बच पाएंगे। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 6। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। और ऐसी स्थिति में आप बहुत ज़्यादा खुश, अंदर से प्रसन्न या फिर जीवन साथी के साथ में अच्छा आपका रेपो बन सकता है, उनके द्वारा कोई बहुत अच्छा गेन हो सकता है। और यदि वो भी कामकाजी हैं तो, तो फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी को अचीवमेंट से, प्रोग्रेस से या कोई गेन से आप घर में एक प्रकार से खुशी का वातावरण देख सकते हैं। और ऐसे में आज आपको पूर्ण गृह सुख, वाहन का सुख, लेन देन से लाभ या सरकारी योजनाओं से लाभ, और जो गवर्नमेंट सर्वेंट है उनके लिए सरकारी योजनाओं से, सरकारी कामों से आज आप बहुत एप्रिसिएशन मिलने के योग हैं। आज का दिन अपने आप को सजने संवारने से, अच्छे खाने पीने से आप उत्साहित महसूस कर सकते हैं या खुश महसूस कर सकते हैं। जो लोग भी प्राचीन विद्याओं का जानकारी चाहते हैं, उनको समझना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। सुख सुविधाओं में आपको वृद्धि होगी और जो गेन चाहते हैं, जो सक्सेस चाहते हैं, उनके लिए सारे अवसर मिलने वाले हैं। और ऐसी स्थिति में आज जो आप मेहनत करेंगे उसका फल आपको मिलेगा। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 9। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 43 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देते हैं। और ऐसी स्थिति में आज आपको सक्सेस ही सक्सेस मिलने वाली है। हर वाद विवाद में, हर एग्जाम में, हर इंटरव्यू में आपको सक्सेस मिलने वाली है। कोई भी झगड़ा टंटा है वो आज के दिन आप निपटा सकते हैं, उसमें आप जीत जाएंगे।
आज का दिन रोग मुक्ति के लिए, कर्ज मुक्ति के लिए, कर्ज वापस चुकाने के लिए बहुत ज़्यादा शुभ है। विवादों से मुक्ति हो सकती है, शत्रुनाश के लिए या फिर कोई न कोई प्रोग्रेस के लिए, आप कामों को आगे बढ़ाने के लिए या किसी से मिलने के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा शुभ है। तो इस समय काल का आपको फ़ायदा उठाना चाहिए, क्योंकि आज के दिन प्रयास करने से आप दो कदम आगे ही बढ़ने वाले हैं। और जो लोग सिर्फ और सिर्फ पैसे के लिए काम करना चाहते हैं, फाइनेंशियल गेन के लिए काम करना चाहते हैं, उनको वो सक्सेस मिलेगी। और जो अपनी संपत्ति को बढ़ाना चाहते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। और जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, फ्यूचर ट्रेडिंग करना चाहते हैं, सट्टे से लाभ चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन उसमें गेन देगा। और जो अपनी पर्सनल लाइफ में बहुत सुखी होना चाहते हैं उनको आनंद के पल नसीब होंगे। तो सब मिला करके आज का दिन बहुत ज़्यादा सुखद है, एप्रिसिएशन वाला है, सफलता वाला है या बहुत ज़्यादा खुशी का है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देते हैं। नक्षत्र तारा सिद्धांत से साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव और 25% ही वीकनेस देंगे। राशि भाव में ही मंगल भी विराजमान है और चंद्रमा भी अष्टम भाव के अधिपति होकर के शिक्षा भाव में विराजमान है, बुद्धि भाव में विराजमान है। ऐसी स्थिति में मानसिक रूप से कुछ परेशानी आ सकती है, लेकिन आप अपनी बुद्धि बल से, अपनी एक्टिविटी से, अपने आइडिया से उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी निकाल देंगे, समाधान भी निकाल देंगे। संतान से दुखी और या फिर संतान के कोई कारण से दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। और यदि आप खुद ही जातक हैं तो आपको अपनी एजुकेशन में प्रॉब्लम, ऑब्स्टिकल्स या फिर जो कंसंट्रेशन की कमी है वो देखने का मौका मिल सकता है, या आप खुद एक प्रकार से बोर हो चुके हैं ऐसा आपको फील होगा। आज कोई न कोई शोक समाचार आपको मिल सकते हैं जिससे आप दुखी भी हो सकते हैं, लेकिन अपने आप को संभालना जरूरी है। कामकाज और अपने कैरियर में, चाहे आप बिजनेस करते हैं, चाहे आप जॉब करते हैं, चाहे आप छोटा सा ही रोजगार करते हैं, आज के दिन ऑब्स्टिकल्स का सामना तो करना पड़ेगा, लेकिन ऑब्स्टिकल्स से निकलने के लिए राहत भी आपके सामने मौजूद होगी, उसको आपको चुनना पड़ेगा। जो भी आईटी सेक्टर वाले लोग हैं, सॉफ्टवेयर वाले लोग हैं, वेबसाइट बनाने वाले लोग हैं, ऐप डेवलपमेंट करने वाले लोग हैं, उनके लिए ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ है, क्योंकि आपको बौद्धिक कार्यों में, मन और मस्तिष्क वाले कार्यों में सक्सेस ज़्यादा मिलेगी। लेकिन ये चंद्रमा जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उसमें आपको सक्सेस नहीं देगा। स्पेशली आपको जो लोग भी सट्टे में, जुए में, गैम्बलिंग में, लॉटरी में कुछ कमाना चाहते हैं, उनके लिए चंद्रमा शुभ नहीं है। और साथ ही साथ मोह जाल में या बुरी आसक्ति के साथ में कोई दुर्भावना से बदनामी हो सकती है, उससे आपको बचना चाहिए। जो यात्रा पर जाना चाहते हैं या फिर आज यात्रा पर हैं, उनको कोई न कोई असुविधा को देखने का मौका मिल सकता है, सामना हो सकता है, और ऐसी स्थिति में धैर्य से ही आप उस प्रॉब्लम से, दुविधा से निकल सकते हैं।
जितनी भी समस्याएं आएंगी बुद्धि बल से आप उनका समाधान निकाल देंगे और ऐसी स्थिति में संयम और धैर्य दो यदि आपके साथ में हुए तो आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा सुख देने वाला नहीं है, क्योंकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% से ज़्यादा आपको परेशान कर सकता है, दुखी कर सकता है और ऐसी स्थिति में 75% आज का चंद्रमा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक है। आज आपको अपनों से ही कोई न कोई कलह का सामना हो सकता है या फिर अपमानित होना पड़ सकता है। सब मिल करके आपको टारगेट बना सकते हैं। ऐसी स्थिति में अपने ऊपर कंट्रोल रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। शनि की साढ़े साती में प्राय ऐसा होता है, जो आपने अच्छा किया है उसके बदले में आपको बुरा मिलता है। तो ऐसा नहीं है कि अच्छा करना ही नहीं चाहिए। जो अच्छा करते हैं तो अच्छा करने से आपके अंदर जो पॉजिटिविटी है, दूसरे लोग तो जो करेंगे लेकिन आप एक प्रकार से पॉलिश्ड हो जाएंगे, मैच्योर्ड हो जाएंगे, ये फ़ायदा आपको मिलेगा। मानसिक एक प्रकार से क्लेश मिल सकता है। सारा दिन आपको घर से बाहर रहना पड़ सकता है या बाहर रहने की इच्छा ही होगी, उच्चाटन आ जाएगा कि ऐसे घर में क्यों रहना जहाँ पर रोजाना क्या कोई ना कोई कलह ही होता रहता है या आपको जानबूझ करके अपमानित किया जाता है, सुबह सुबह आपको डिस्टर्ब किया जाता है। लापरवाही आज के दिन बहुत भारी पड़ सकती है। स्पेशली जो बिजनेसमैन है उनको बहुत सोच समझ करके फैसला लेना है और जहाँ तक संभव हो आज कोई फैसला बड़ा नहीं लें तो अच्छा है, क्योंकि कल का दिन आपको जो चंद्रमा होगा, वृषभ राशि का चंद्रमा होगा, राशि से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा होगा, वो आपके लिए बेहतरीन होगा, आपको नेगेटिविटी से निकालने वाला होगा। जो लोग भी कोई रिलेशनशिप में हैं, प्रेम प्रसंगों में, उनको आज बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि आज आपके बीच में कोई तीसरा आकर के संदेह के बीच बो करके जा सकता है। जो लोग यात्रा पर हैं उनको सावधान रहना चाहिए, अपने खुद के सम्मान की भी रक्षा करनी है और सम्मान की भी रक्षा करनी है, क्योंकि अपमानित होने की स्थितियां आज आपको देखनी पड़ सकती है। शारीरिक रूप से भी आपको कोई न कोई पीड़ादायक स्थितियां, ठीक, चाहे वो पेचिश हो सकती है, चाहे वो छाती में दर्द हो सकता है और या फिर बहुत बेचैनी या घबराहट का सामना करना पड़ सकता है, उससे आपको बचने की सलाह दे रहा हूं। या अपने आप को प्रैक्टिकल रूप से स्टैंड बनाएं, स्टैंड करें। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ मिल रहा है जो कि शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में तीस डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% वीकनेस देता है। ऐसी स्थिति में आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे तो 100% फायदा आपको मिल पाएगा।
वैसे राशि से तीसरा चंद्रमा व्यक्ति के पराक्रम को, एनर्जी को, कॉन्फिडेंस को, सर्कल को बढ़ाता है। और ऐसे में आज आपको फाइनेंशियल गेन के मौके मिलेंगे। इन्वेस्टमेंट करने वालों को इन्वेस्टमेंट से लाभ मिलेगा, नया इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या जो ओल्ड इन्वेस्टमेंट है उसको इनकैश करने से फायदा मिलेगा। सुख, सम्मान और प्रतिष्ठा और आपके पराक्रम में वृद्धि होने के योग हैं। सब मिलाकर के हर सेक्टर में आपको पॉजिटिविटी का सामना करने को मिलेगा या उसका साथ आपको मिलेगा। शुभ संयोग आपको मिलेंगे। जहां पर भी जाएंगे आपको कोई न कोई आपके सर्कल का या जान पहचान से संबंधित लोग वहां पर आएंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा, समय से पहले पूरा हो जाएगा। हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, फिटनेस और एनर्जी लेवल आज बहुत शानदार रहेंगे और संतान के साथ में लगाव और बहुत अच्छा रेपो बैठने के योग है। और आज का दिन आपकी घर गृहस्थी के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए बहुत ज़्यादा शुभ है, सुखद है। आज का लकी कलर है ग्रे कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव और 25% वीकनेस देता है। ऐसी स्थिति में थोड़ा सा धैर्य रखेंगे तो आप आज के चंद्रमा को 100% तक ले जा सकते हैं, क्योंकि आज का चंद्रमा आपको आज बेहतरीन मौके भी देगा, आपका कामकाज भी आगे बढ़ेगा, लेकिन आपको कहीं ना कहीं अनसेटिस्फेक्शन भी देखने को मिल सकता है या आपको ये एहसास हो सकता है कि थोड़ा सा और मौका मिल जाता या मेरे पास में टीम होती तो आज मैं बहुत कमाल कर सकता था। जो भी आपके साथ में मिल रहा है, आप अपनी तरफ से जो एफर्ट कर सकते हैं वो एफर्ट करने का हमेशा प्रयास कीजिए, क्योंकि आप, आप नहीं जानते जो आप गेन कर रहे हैं दूसरे उसके लिए तरस रहे हैं। तो जो भी आपको मौका मिला है वो गोल्डन चांस है। तो आज और अभी आप क्या कर सकते हैं वो ही सबसे बड़ा कमाल है। राशि से सेकंड चंद्रमा जब भी हो बहुत सोच समझ कर इन्वेस्टमेंट करें या जहां तक संभव हो इन्वेस्टमेंट नहीं करें, क्योंकि सेकंड चंद्रमा में इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा लाभदायक नहीं माने जाते। लेकिन जो भी आज के दिन आप काम करेंगे और स्पेशली वो लोग जो मेटल, मेडिसिन, केमिकल से संबंधित काम करते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट से संबंधित, और या फिर वो लोग जो ट्रांसपोर्ट से संबंधित, माइनिंग से संबंधित काम करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा गेन के मौके मिलेंगे। सर्विस प्रोवाइडर को, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को या फिर मशीनरी वाले सेक्टर को आज के दिन बहुत ज़्यादा गेन के मौके मिलेंगे, बहुत एप्रिसिएशन उनको मिलने वाला है या उनका कामकाज बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। संतान के साथ में और या फिर जीवन साथी के साथ में कुछ एटीट्यूड को लेकर के प्रॉब्लम हो सकती है या उनके स्वास्थ्य को लेकर के आप परेशान हो सकते हैं। वहीं स्टूडेंट को भी आज के दिन अपने आप को संभालना चाहिए, जो फ्रेंड सर्किल है उनको फिल्टर करना चाहिए, कौन सही है कौन गलत है, क्योंकि आज के दिन आपका कंसंट्रेशन कुछ गड़बड़ा सकता है और गलत लोगों के चंगुल में आकर के नुकसान कर सकते हैं।
आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपायों की। सिंदूर के प्रयोग से क्या-क्या लाभ है? जैसे जिन व्यक्तियों को आए दिन वाहन से दुर्घटना का सामना करना पड़ता है तो उन्हें मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर जरूर चढ़ाना चाहिए, सिंदूर का चोला चढ़ाना चाहिए और चोला यदि संभव नहीं है तो थोड़ा सा सिंदूर लेकर के उनके चरणों में चढ़ा दीजिए। इससे भी दुर्घटना का भय समाप्त होता है, राहत मिलती है। दूसरा उपाय, यदि आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है तो एकाक्षी नारियल पर सिंदूर चढ़ा करके उसे लाल वस्त्र में बांध करके मां लक्ष्मी से धन की प्रार्थना करते हुए अपने व्यावसायिक स्थल पर या अपने कैश बॉक्स में अपने जो रुपए पैसे रखते हैं वहां पर, गहने रखते हैं वहां पर रखना चाहिए। और ऐसी मान्यता है कि इसके प्रभाव से धन की समस्याएं दूर होने के साधन बनते चले जाते हैं, क्योंकि एकाक्षी नारियल का मतलब है धन को आकर्षित करना, वशीकरण करना। उपाय नंबर तीन, यदि सूर्य या मंगल आपके लिए मारक ग्रह है और उनकी महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो फिर आपको सिंदूर को बहते हुए जल में प्रवाहित करना चाहिए। ऐसा करने से संबंधित ग्रह का प्रभाव कम हो जाता है या बहुत बार समाप्त हो जाता है। और सूर्य और मंगल मारक का फल उसकी जगह पे पॉजिटिव फल देने लग सकते हैं या राहत देने लग सकते हैं। आइए अब बात करें उपाय नंबर चार की। यदि आप कंपटीशन एग्जाम में बैठ रहे हैं तो कोई भी गुरु पुष्य योग में या फिर शुक्ल पक्ष के जो पुष्य नक्षत्र वाले दिन गणेश जी के मंदिर में सिंदूर भेंट करने से आपकी परीक्षा में आपके अनुमान से अधिक, आपकी मेहनत से अधिक सफलता प्राप्त हो सकती है और आपके कॉन्फिडेंस में भारी वृद्धि हो जाएगी। उपाय नंबर पांच, यदि ब्लड से संबंधित कोई भी इंफेक्शन है, कोई भी रोग से आप पीड़ित है, परेशान है, तो भी सिंदूर को अपने ऊपर से घुमा करके बहते हुए जल में प्रवाहित कर सकते हैं। ऐसे करने से रोगों से राहत मिलती है और रोग भी शांत हो जाते हैं। उपाय नंबर छह, जिन व्यक्तियों को नजर अधिक लगती है तो उन्हें संभव हो सके तो प्रत्येक दिन या फिर मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर के उनके चरणों से थोड़ा सा सिंदूर लेकर के अपने मस्तक पर धारण करना चाहिए या फिर अपने कंठ पर लगा देना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से नजर दोष से बचाव हो जाता है, बचा जा सकता है। इस प्रकार से एक पदार्थ सिंदूर हमारे जीवन में बहुत सी खुशियां लेकर के आता है। तो आज ही सिंदूर का उपयोग आरंभ कर दें और अपने घर से दुर्भाग्य को दूर फेंक दें।
यह था आज का राशिफल और आज का विशेष उपाय। और विशेष उपाय में यदि आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करना चाहते हैं, यदि आप सिर्फ और सिर्फ अपनी जन्म कुंडली के अनुसार ही अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, 2021 आपके लिए कैसा बीतने वाला है, आने वाला समय आपके लिए कैसा है, जो भी आपकी समस्या उनका समाधान हो पाएगा, चाहे वो कोर्ट केस से संबंधित है, चाहे वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम से संबंधित है, आपका पैसा किसी ने रोक करके रखा हुआ है, या फिर जो भी कानूनी समस्याएं हैं, व्यापार से संबंधित समस्याएं हैं, मान लीजिए आपकी पर्सनल लाइफ में बहुत सी समस्याएं हो सकती है, क्योंकि बहुत से लोगों की प्रॉब्लम होती है कि उन्होंने तलाक के लिए एफर्ट तो कर लिया लेकिन तलाक हुआ नहीं, तो आपकी ज़िंदगी ना इधर की रही ना इधर की रही। ऐसी स्थिति में आपको तलाक लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, और यदि तलाक लेना है तो उसके लिए क्या उपाय करें ताकि आप दोनों ही अपने जीवन में सुखी हो जाएं, क्योंकि एक दूसरे से आप विरोधी बनके, शत्रु बनकर के एक ही घर में रहें, ये तो संभव नहीं है। तो ऐसी स्थिति में आप पहले समाधान का प्रयास करें और उसके बाद में समाधान नहीं संभव है तो फिर अलग होना ही बेहतर है, क्योंकि ये प्रैक्टिकल है। ऐसी स्थिति में यदि आपकी कुंडली होगी तो मैं आपको स्पष्ट तौर पर बता पाऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि कुंडली मिलाने के समय भी यही देखा जाता है कि साथ में रह पाएंगे या नहीं रह पाएंगे, और जब ऐसी समस्याएं तब यही देखना पड़ेगा कि ये साथ में रह पाएंगे या अलग रहना ही सही है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहिए और कुंडली विश्लेषण कराने के लिए जो स्क्रीन पर नंबर है उस पर संपर्क करना है। जो भी फ़ोन उठाएंगे हमारे टीम मेंबर्स, वो आपकी पूरी पूरी हेल्प करेंगे अपॉइंटमेंट फिक्स करने से लेकर करके बात कराने तक, क्योंकि इस समय काल में टेलीफोनिक कंसल्टेंसी से आप अपने घर बैठे हुए अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। हाँ, उसके लिए जब प्रोसीजर है वो प्रोसीजर फॉलो करना होगा, और प्रोसीजर को जानने के लिए भी आपको जो भी स्क्रीन पर है, जो भी फ़ोन पर है, वो आपको समझाएंगे और आपको व्हाट्सएप करेंगे। जो भी फुल प्रोसीजर है उसको फॉलो करना बहुत ईजी है। तो आज के एपिसोड को यहीं समाप्त करते हैं। मैं हमेशा कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। आप सभी अपना और अपने परिवार वालों का बहुत बहुत ध्यान करें, बहुत ही बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।